जब भी किसी ओन स्क्रीन चोड़ी की केमिस्ट्री को याद किया जाता है तब तब कसोटी जिंदगी की अनुराग और प्रेड़ना का जिक्र जरूर आता है अनुराग बसू और प्रेड़ना की प्रेम कहानी इतहास के पन्नों में दर्ज है प्रेड़ना यानि की शयता तिवारी तो आज भी इंडस्ट्री में सक्रिय हैं लेकिन अनुराग बसू लंबे वक्त से इंडस्ट्री से गायब हैं क्या आप जानते हैं कि मूल रूप से पाक यालौ में काम कर रहे हैं भले ही आज़िकर का चहरा सिल्वर स्क्रीन पर ना आता हो लेकिन अनवराग का नाम लेते ही सबसे पहले उनहीं का खयाल जहन में आता है यूं तो सजैन ने भारतिय टीवी इंडस्ट्री में जादा काम नहीं किया लेकिन जितना भी काम किया उसके पीछे काफी तारीफ हैं बटोरी साल 1997 में सिजैन ने हसरते से डिब्यू किया था इसके बाद पल्चिन कलीरे दुश्मन आप बीती में भी वो नजर आए साल 2001 में कसोटी जिंदगी की में एकता कपूर ने उन्हें ब्र सिजैन को इतना पसंद किया गया कि उनके सिटारे साफ तोर बुलंदी यो पर नजर आने लगे थे आला कि इसा हुआ नहीं कासौटी जिंदगी की में काम करने के बाद सिजैन ने एका दुका सीरियल में काम किया और जादा लाइम लाइट नहीं बटूर पाइस दोरां से सिरियल पिया के घर जाना है में काम किया इसमें उनके साथ करन्वीर बहुरा भी नजर आए थे इन दिनों से जैन खान पाकिस्तानी सीरियल में काम करके खुश हैं वो जाधातर वक्त दुबाई में बिताते हैं जहां पर उनकी शूटिंग छे हफ्तों तक चलती है जहां इसक हो सका सिजैन के फैंस अब उनको फिर से सिल्वर स्क्रीन पर देखना चाहते हैं आपको ये भी बता दे कि बेहत सीधे साधे और आम भारतिये जैसे दिखने वाले सिजैन का लुग पूरी तरह से बदल चुका है शोचल मीडिया पर उनकी तस्वीरे चर्चा का विशे बनत है उनकी मा के कुछ रिष्टिदार पाकिस्तान के कराची में रहते हैं सिजैन के पितार रईस खान पाकिस्तान के मशूर सिदार वादक है जे हां तो आपको इस पर क्या कहना है कामेंट बॉक्स में हमें बताएं जुड़े रही है हमारे साथ नेक्स नाइन न्यूस से कि गडब बॉट